दोस्तों आज हम एक्सल के अंदर एक छोटा सा फॉर्मूले को यूज़ करेंगे जो कि डी गेट है हम इसमें वी लुक अप का भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन वी लुक अप तो हम अल्लेडी यूज़ करते हैं लेकिन आज में आपको डी गेट कैसे यूज़ करते हैं उसका म तो दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त शील खन्ना इटेक्निकल जिगासे से आपका स्वागत करता हूँ तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करें म tre ville से दोस्तों हमारे सामने के एक टेबल दी होइघ जैसे कि आप देखे रहे हैं इसके अंदर कुछ नाम लिखे वह हैं उनकी सेलरी है, ओटी है है और हैं ही पीडिया है इस टेबल के अंदर अब उस नाम के अंदर से हमें यह देखना है कि एक अर्जुन नाम का लड़का है जिसकी सेलरी 21,000 रुपए है उसका पीएफ अमाउंट क्या है वो हमें नहीं पता है वो हमें टेबल में से सर्च करना है अब जब हमारे पास इस टेबल के अंदर अर्जुन तीन तरह के की जगह है इसको हम डीएट का यूज करेंगे तो हम देखते हैं कि डीएट से हम किस तरह से पीएफ अमाउंट को सर्च करके लाते हैं तो दोस्तों उसके लिए मैं क्या कर रहा हूंगा जिस अमाउंट को आपको डूनना है उस कॉलम में आप करसर को ले जाईए और यहां देख रहे हैं डेटा बेस अब डेटा मतलब ही आइक है कि आपको humित्स कर रहına है उसका अग् Model रहे जित्हा भी आपका डेटा होगा ऐसे सर्ट कर लेंगे कॉमें डालने के बाद कर नेक्स पूच्छना यह आप एक हम फिलट को मतलब है कि हम पादर dene कारे में जो जो पीफ वली फील्ड है, इसको हम सेर्च करेंगे, टिक करेंगे, और इसके बाद हम कॉमा लगा देंगे. इस पूरी टेबल में से 12 क्राइटेरिया के हमें नेम और सेलरी वले कॉलम को डूढ़ना है, तो इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे, और इसके बाद हम यहाँ पे ब्लैकेट क्लोस कर देंगे, और ब्लैकेट क्लोस करने के बाद इसको अप एंटर दबाएंगे, तो आपके सामने य इसकी की सेलरी एकीस हजार रोपे है उसका पीएफ forgiven setबाश सो रोपे है जैसे की आप ये देख रहे है येरू स्ँकी सेलरी एकीस थार रहा है इसका पीएफ ऑन साथ utilize ौफ़े है यह और बाकी कика sit तो अर्जुन है उनके salary एक में 10,000 था और उसका PFF मॉंकT 1300 रुपई है और तीसरे अर्जुन की salary 20,000 रुपई है उसका PFF मॉंकT 25,000 रुपई है तो इन तीन अर्जुन में से जिसकी salary 21,000 था वो D get formula के through हमने उसका PFF amount के निकाल लिया तो दोस्तो इस तरह सिखे वीडियो के अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा एसको लाइक और शेर करना मत भूलेगा थैंक यू दोस्तों थैंक यू फोर वाचिंग